मैं आपको असमें तिक्षाउंगी क्या क्या लगा रखा है कैसे पूदे आं चलते हैं तो यह हैं टमॉटर के कितना बड़ा पेढे है बस अब इसमें टमाटर आनिक ही तरह एक पूरा पेड़क जुग गया है असली चीज में दिखाने आई थी आपको यह पालक कपल अब पालक सीजन जैसे जा रहा है तो पालक की फूल आने शुरू हो गए बीज आने शुरू हो गए हम इसको क्या करेंगे थोड़े से और जब बीज आ जाएंगे इसको मिकठा करके है अपने खेतों की ताजी ताजी पालक देखें बीच में फूल भी है कितने सुंदर फूल आया है वो देखें दूर तक आया हम तोड़ेंगे पालक देखें दोस्तों इधर भी यह पालक अब हम तोड़ते हैं पालक को देखें तो देखें हैं इसे मोटे मोटे पत्ती है कि कि अच्छा कई सब्सक्राइब कि तोड़ेंगे कि कर देखिए दोस्तों यह सब पालक है हमने तोड़ के सब हतम हो गया है अब इनकी ब्रीज आने का ताहिं हो गया है कि वीजों कोई कठा कर लेंगी यह देखिए बाहर से करें निंबू का पेर जिसमें फूल आने शुरू हो गया अब थोड़ी थोड़ी इसमें धीरी-धीरी से फूल की जगा निंबू भी आ जाएगे देखिए कितना बड़ा पेर है इसी के बीच में एक ही धुनिय का पेर उगा हुआ है तो पता नहींता मैंने अब भी देखा इसको में खीच लेती हो सब्ची में डालने के लिए काम आ जाएगा यह है दनीय का पेर और देसी धनिया बहुत अच्छी खुश्वू आ रही है शायद अपने आप उगाया था एक छोटी ख्यारी यहां भी बनाई है अब अब मेरी आप ख्यारी का ओवर्वीव लीजी देखी तूर से कितने सुंदर लग रही है कितने सारे पेड़ें चीडियों की आवाज आ रही है और यह एक पेड़ है यह है ड्रम स्टीक का जिसे हम सहजन भी कहते हैं ड्रम स्टीक का पेड़ है और अभी इसमें फल तो आ गए हैं बट इसमें सूक गए हैं मिलक्या से तो दोस्ते आप लोगों ने देखा मेरी किचन गार्डिन को इसमें प्लांट है कैसी कैसे हमने सज्जयाब होई है और आपको कैसे लगा मेरा इस वीडियो अगर आपको मेरा इस वीडियो पसंद रहा है तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब सबूर करें मेरी इस चानल को थैंक्यू